भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी इसरो का Chandrayaan-3 तेजी से चांद की ओर बढ़ रहा है। आज यानी कि 5 अगस्त को शाम करीब 7 बजे इसे चांद के पहले ऑर्बिट में डाला जाएगा। इसके बाद चंद्रयान की गति को लगातार 23 अगस्त तक कम किया जाएगा, क्योंकि 23 अगस्त को इस अंतरिक्ष यान की चांद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कराई जाएगी। आपको बता दें कि चंद्रमा की ग्रेविटी के हिसाब से Chandrayaan-3 को 48,520 किलोमीटर प्रति घंटे की मौजूदा गति बहुत ज़्यादा है। धीरे धीरे इसे कम कर कर 3600 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर लाया जाएगा। अगर सब कुछ प्लानिंग के हिसाब से चलता है तो कुछ इस तरह से चंद्रयान अपने पड़ाव पर पहुंचेगा। आपको बता दें कि 5 अगस्त को शाम 7 बजे Chandrayaan-3 को चांद के पहले ऑर्बिट में डाला जाएगा। इसके बाद ये चंद्रमा के चारों तरफ 5 बार चक्कर लगाएगा। 17 अगस्त को 5 चक्कर लगाने के बाद spacecraft 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर आ जाएगा। इसके बाद Chandrayaan-3 की लैंडर मॉड्यूल और पॉपुलेशन मॉड्यूल अलग होगा। 18 अगस्त को डिबूस्टिंग प्रक्रिया से चंद्रयान की लैंडर मॉड्यूल की गति को कम किया जाएगा। गति कम करने के लिए इसे 180 डिग्री का घुमाव देकर उल्टी दिशा में घुमाया जाएगा और चांद की तरफ जाने के लिए गति को 1 किलोमीटर प्रति सेकंड किया जाएगा। फिर 20 अगस्त को लैंडर मॉड्यूल डीऑर्बिटिंग की जाएगी। Chandrayaan-3 को लैंडर को 100 इंटू थर्टी किलोमीटर के लूनर ऑर्बिट में डाल दिया जाएगा। फिर 23 अगस्त को शाम को करीब पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर Chandrayaan-3 का लैंडर चांद की सतह पर उतारा जा सकता है। आखिरकार चंद्रयान का मकसद क्या है? तो आपको बता दें कि Chandrayaan-3 के जरिए भारत चांद की स्टडी करना चाहता है। वो चांद से जुड़े तमाम रहस्यों से पर्दा हटाएगा। Chandrayaan-3 चांद की सतह की तस्वीरें भेजेगा। वहां के वातावरण, खनिज, मिट्टी, इन सब से जुड़ी तमाम जानकारियों की रिपोर्ट जुटाएगा। बता दें कि 2008 में जब इसरो ने भारत का पहला चंद्र मिशन चंद्रयान 1 सफलतापूर्वक लॉन्च किया था, तब इससे चंद्रमा का प-, परिक्रमा की और चंद्रमा की सतह पर पानी के अणुओं की खोज की थी। अब आपकी क्या राय है कि Chandrayaan-3 को सबसे पहले क्या दिखेगा, वो हमें कमेंट सेक्शन पे बताना ना भूलें।